Hello friends, I am Swati Singh. हमारा जो टॉपिक चल रहा है पेडागोजी का, अभी इंस्ट्रक्शन मटेरियल्स का चल रहा है, उसके अंदर हमने बहुत सारे जो सब टॉपिक्स हैं वो क्लियर कर लिए हैं। तो अभी आप प्रीवियस वीडियोस चेक कर सकते हैं उन सभी को चेक पढ़ने के लिए। आज का जो हमारा टॉपिक चल रहा है अभी कंटिन्यू, वो हमारा ऑडियो विजुअल एड्स के अंदर जो उसके सब पॉइंट्स हैं या उसको कितनी कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है उसका चल रहा है, जिसमें से विजुअल एड्स के अंदर हमने पोस्टर्स तक कवर कर लिए हैं आपके। आज हम कार्टून और फोटोग्राफ लास्ट है इसमें हमारा ये पढ़ लेते हैं, तो ज़्यादा बड़ा नहीं है। तो स्टार्ट करते हैं आज की क्लास कार्टून के साथ, ठीक है, कि आ, मतलब कार्टून के बारे में पढ़ते हुए साथ, ये नहीं कि कार्टून एक्टिविटीज़ करते हुए, ठीक है। कार्टून्स के बारे में आज हम पढ़ते हैं कि कार्टून्स का कैसे यूज़ किया जाता है एजुकेशनल के अंदर, हमारी स्टडी मटेरियल के अंदर, या टीचर कैसे यूज़ कर सकती है टीचिंग लर्निंग के अंदर, ठीक है। कार्टून आप सभी ने देखे होंगे, आपने Tom and Jerry, Mickey Mouse और आप तो शिनचैन वगैरह पता नहीं कितने टाइप के कार्टून्स आ गए हैं। तो वो कार्टून्स क्या है आप टीवी के अंदर देखते हो। आपने कार्टून्स कभी बिना टीवी के बाहर देखे कहीं और? तो थोड़ा सा याद करने की कोशिश करिए। कार्टून्स मैगजीन्स भी आती हैं, जैसे पहले जब स्पाइडरमैन की मूवी नहीं बनी थी तो स्पाइडरमैन वाली मैगज़ीन आती थी, तो उसके अंदर स्पाइडरमैन दिया होता था, जो भी उसके सारे कैरेक्टर्स हैं वो दिए होते थे, और ऐसे ऊपर बादल टाइप बना होता है जो हमारी थॉट से रिलेटेड होता है, उसमें उसके सेंटेंसेस लिखे होते हैं, जो भी वो कन्वर्सेशन कर रहे होते हैं, वो एक कार्टून मैगज़ीन होती है। और एक और आपने सुपरमैन वाली देखी होगी मैगज़ीन, और सबसे ज़्यादा फेमस वो चाचा चौधरी वाली पढ़ी भी होगी, मैंने तो पढ़ी है अपने टाइम में, आपने भी पढ़ी होगी। वो चाचा चौधरी वाली मैगज़ीन आती थी, तो उसमें भी क्या थे, वही सारे कैरेक्टर्स थे और वो जो बातें करते थे, कन्वर्सेशन करते थे, वो दिए होते थे। तो उनके द्वारा आप कैसे लर्निंग करवा सकते हो, वही चीज़ तो कार्टून है। आप कार्टून बेसिकली आप डेली न्यूज़पेपर पढ़ते हो तो आप न्यूज़पेपर के अंदर भी क्या है, डेली कहीं ना कहीं कार्टून्स देखते होंगे कि यहाँ पे किसी नेता का कार्टून बना हुआ है, यहाँ पे ये और वो ऐसे बोल रहा है, ये ऐसे बोल रहा है। तो इसीलिए कार्टून्स में बेसिकली क्या होता है कि कार्टून्स के अंदर ऐसे व्यंग चित्र होते हैं जिसके द्वारा हम एक ही बार में देखते हुए ये चीज़ समझ जाते हैं कि आखिर वो कहना क्या चाहते हैं, ठीक है, क्या प्रतीत करते हैं, क्या चित्र का कहना चाहते हैं। मैं आपको इसका जो थोड़ा एक दो बेसिक पॉइंट्स है वो पढ़ के बता देती हूँ। कार्टून या व्यंग चित्र, जैसा कि इसके नाम से प्रतीत होता है कि एक ऐसा चित्रात्मक दृश्य सामग्री है जिसमें व्यंग्यों के माध्यम से, मतलब वही कन्वर्सेशन और डिस्कशन और चित्रों के माध्यम से शिक्षा देने का प्रयत्न किया जाता है। यह एक अप्रेक्षित सामग्री है, ठीक है।
यह किसी विचार और परिस्थिति को इस प्रकार से दर्शाती है कि इसके इसको देखने वाला एक नज़र में ही ये आशय भाप लेता है कि सामने वाला कहना क्या चाह रहा है। ठीक है, हम प्रतिदिन समाचार पत्रों में, मैगजीन्स में, कार्टून्स में, टीवी में कार्टून्स देखते हैं। इसके प्रभाव सार्वभौमिक है, हमेशा हमें देखने को ही मिलते हैं। इन व्यंग चित्रों की जो सहायक सामग्री के रूप में प्रयोग किया जाता है। कार्टून्स का क्या है, एड्स के रूप में प्रयोग किया जाता है हमारी टीचिंग लर्निंग प्रोसेस के अंदर, क्योंकि उससे बच्चे बहुत अच्छे से समझते हैं, वो उनकी कहीं ना कहीं वो उससे जुड़े हुए रहते हैं, उन्हें कुछ हंसी मजाक वाली फीलिंग आती है उनसे और बहुत जल्दी सीखने के लिए उससे रेडी होते हैं। वो टीवीज़ पे भी इसीलिए सारा टाइम कार्टून्स में ही घुसे रहते हैं। तो ये सारी चीज़ें क्या है, और इन्हें आसानी से आप अखबारों से, मैगज़ीन से कट कर सकते हैं अगर आपको कुछ काम का लगता है, नहीं तो आप स्केच पेन और पेंसिल के माध्यम से खुद इसको ड्रॉ भी कर सकते हैं। ठीक है, अब कार्टून का चयन करते समय क्या क्या सावधानी बरतनी चाहिए, इस बात की बात कर लेते हैं। ये वाला टॉपिक जो है हमारा ज़्यादा बड़ा नहीं है तो जल्दी से फिनिश हो जाएगा। तो आ, कार्टून का चयन करते समय यानी कि precautions while selecting the cartoons, क्या क्या हमें प्रिस्क्रिप्शंस लेने चाहिए कि हम एक अच्छे कार्टून का सिलेक्शन करें बच्चों के लिए जो इफ़ेक्टिव हो। ठीक है, पहली बात, बच्चों की आयु, मानसिकता स्तर और उनके इंटरेस्ट के अनुकूल होनी चाहिए। दूसरी बात, जो भी साइन लैंग्वेज उसके अंदर यूज़ की जा रही है, यानी कि जो भी संकेतित भाषा उसके अंदर यूज़ की जा रही है वो इतनी स्पष्ट और बोधगम्य होनी चाहिए, मतलब क्लियर और अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि बच्चे एक बार उसको देखते ही समझ जाए, उसको उनके लिए कोई एक्सप्लेनेशन देने की ज़रूरत नहीं है। आपने बेसिकली देखा होगा कि जब भी आप बच्चों को, छोटे बच्चे होते हैं, चाहे वो प्राइमरी क्लासेस के हो, एलिमेंट्री क्लासेस के हो, तो उनके लिए क्या होता है कि जब भी वो जब ये कार्टून्स के थ्रू पढ़ते हैं तो कोई अलग से उनको कुछ एक्सप्लेनेशन नहीं देता वहाँ पे, मतलब टीचर नहीं बताती है और उनके पेरेंट्स उसको एक्सप्लेन नहीं करते कि देखो चाचा ये कहना चाहते हैं, देखो ये ये कहना चाहता है। तो इसीलिए बच्चों के सामने वो ऐसे होता है कि बच्चे उसको इतने इजी वे में जल्दी जल्दी खुद ही पढ़ते हुए और समझते हुए चले जाते हैं कि अलग से उसको उसके लिए किसी एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत नहीं पड़ती है। ठीक है, उसके बाद इसके लिए इसका प्रयोग किया जाता है कि कार्टून के द्वारा वह व्यक्त किया जाता है कि विषय वस्तु के अनुकूल हो। ध्यान रहे कि आप ऐसे ही कार्टून का सिलेक्शन करो जो आपके कंटेंट से रिलेटेड हो, विषय वस्तु के अनुकूल हो। आकार पर्याप्त होना चाहिए जो पूरी कक्षा को दिखाई दे, मतलब उसकी साइज़ बिल्कुल अप्रोप्रिएट रहना चाहिए कार्टून्स का कि सारी कक्षा को क्या है पूरी क्लास में क्लियर दिखाई दे।
उसके बाद इसके प्रयोग करते समय मनोवैज्ञानिक, सौंदर्यात्मक, कलात्मक तथा विनोदात्मक लाभों को ध्यान में रखना चाहिए। मतलब आप जब भी कार्टून बनाएं या सेलेक्ट करें तो आपको मनोवैज्ञानिक तौर पे ध्यान रखना चाहिए कि लेवल के अकॉर्डिंग होना चाहिए, सौंदर्यात्मक, अट्रैक्टिव, कलरफुल और सुंदर दिखना चाहिए, कलात्मक अच्छी स्केचिंग होनी चाहिए और विनोदात्मक कुछ ना कुछ उसका पर्पस होना चाहिए। उसके बाद कार्टून का प्रयोग पश्चात कार्टून का प्रयोग करते करने के पश्चात इसका अनुगमन करना भी आवश्यक होना चाहिए। मतलब ऐसे कार्टून्स हो कि जब आप कार्टून्स का प्रयोग बच्चों के सामने कर लो तो उसको इजी वे में रिपीटेशन और प्रैक्टिस के लिए बहुत ज़्यादा इजी हो, ठीक है। अब उसके बाद बात करते हैं कार्टून के यूजेस, यानी कि उसके लाभ और उपयोगिता, यानी कि यूजेस और उसके एडवांटेजेस, ठीक है। सबसे पहला आता है इसका सामग्री के प्रति रुचि विकसित करती है। जो भी विषय सामग्री आप बच्चों को पढ़ा रहे हो उसके लिए बच्चों का इंटरेस्ट डेवलप करते हैं कार्टून के थ्रू अगर आप पढ़ा रहे हो तो। सेकंड चीज़, कोई भी विषय वस्तु बच्चे जो पढ़ रहे हैं उनके लिए उसका अंडरस्टैंडिंग लेवल अच्छा करती है, बच्चे को एक बोधगम्यता सामग्री प्राप्त होती है जिसमें उसको ज़्यादा मेहनत नहीं करनी पड़ती है। थर्ड कि बच्चा क्रिएटिव और बच्चे की कल्पना शक्ति जागृत होती है, बच्चे की सोचने की शक्ति या क्रिएटिवनेस, ये सारी चीज़ें क्या है बच्चे की जागृत होती हैं। बस समाज और समस्याओं को स्पष्ट तथा खुले रूप से सामने रखने के लिए आवश्यक होते हैं। मतलब जो कार्टून्स होते हैं वो आपके, उसमें क्या होता है, जो आप आपकी डेली लाइफ से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं या बाकी समाज से जुड़े हुए स्पष्ट विचार हैं, उनको आप कार्टून से रिलेटेड रख सकते हो। उसके बाद कि बच्चों के इंटरेस्ट, एप्टीट्यूड, आदतें, हैबिट्स, ये सारी चीज़ें क्या हैं कार्टून के माध्यम से आप डेवलप कर सकते हो, इंटरेस्ट कर सकते हो। बच्चों को अपने राष्ट्रीय भावना भी इससे दिखा सकते हो कि मान लो कि छब्बीस जनवरी आ रही है और आपको बच्चों के अंदर अपने देश के देशभक्ति की भावना जागृत करनी है, तो आप ऐसे कुछ कार्टून्स उनके सामने शो कर सकते हो जिसमें कुछ बलिदान किया गया हो, आपके सैनिक हो, जवान हो, आपका तिरंगा झंडा हो, तो इससे क्या होगी, इस टाइप की फीलिंग बच्चों के अंदर जागृत होगी। अधिगम को बढ़ावा देने के लिए, बच्चों को खेल खेल के माध्यम से सिखाने के लिए, लर्निंग इतनी इफ़ेक्टिव बनाने के लिए कि बच्चे पोस्ट कार्टून्स के माध्यम से क्या है अपनी लर्निंग यानी कि अधिगम को बढ़ावा मिल सके। वो एक पेज समाप्त करे तो सोचे नहीं इसको भी पढ़ के उठूँ, नहीं ये वाला भी पढ़ लूँ, तो उसमें इतना इंटरेस्ट डेवलप हो जाएगा कि वो अधिगम में लगा रहेगा, यानी कि लर्निंग में लगा रहेगा। लेकिन अगर आप वो बुक से पढ़ेगा तो चार लाइनें पढ़ने के बाद सोचेगा नहीं बस बहुत हो गया, पता नहीं मैंने कितना पढ़ लिया, ठीक है। उसके बाद आता है आधारभूत कौशलों का निर्माण करने के लिए जो भी स्किल्स डेवलप होनी चाहिए बच्चों की, चाहे वो क्रिएटिव हो, सोचने की हो, ड्राइंग की हो या किसी भी फिजिकली हो, वो सारी स्किल्स बच्चों की डेवलप होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद विभिन्न तथ्यों, विचारों को प्रस्तुत करने का दृष्टांत का काम करने के लिए कार्टून से जब बच्चे खुद सीखते हैं तो बच्चों को पता होता है कि ये चीज़ क्या है, क्या कह रही है, क्या समझा रही है। तो बच्चे जब खुद को भी एक्सप्रेस करेंगे या कुछ कॉन्सेप्ट्स पे अपनी क्लैरिटी रखेंगे तो उस वे में भी क्या होगा, बच्चों के लिए एक प्रॉपर रूप से क्लैरिटी होगी और बच्चे वहाँ पे भी एक प्रॉपर एक्सप्लेनेशन कर पाएंगे। ठीक है, लास्ट पॉइंट है इसके अंदर विद्यार्थियों का ध्यान आकर्षित करने के लिए कार्टून्स का यूज़ हम एजुकेशन में किस लिए करते हैं कि बच्चों को अपनी तरफ या अपनी स्टडीज़ के थ्रू, टीचिंग के थ्रू क्या है, आप अट्रैक्ट कर सको। जो एक बोरिंग क्लासरूम टीचिंग हो गई है उसको बोरियत को हटा के आप एक इंटरेस्टिंग और इफेक्टिव लर्निंग करा सको, बच्चों का इंटरेस्ट डेवलप कर सको और बच्चों को आकर्षित कर सको, अट्रैक्ट कर सको कार्टून्स के थ्रू। ठीक है, ये थे आपके कार्टून्स। अब लास्ट आता है फोटोग्राफ। फोटोग्राफ्स के बारे में तो सभी को पता है, सबके सब फोटोग्राफ्स खींचते हैं, पोस्ट करते हैं एफ बीज पे, इंस्टाग्राम पे, व्हाट्सअप पे। आजकल सेल्फीज़ का ज़माना है तो वो भी चला हुआ है ट्रेंड। तो उसमें क्या है, अब फोटोग्राफ्स का आप कैसे यूज़ कर सकते हो एजुकेशन में। कुछ पॉइंट या कुछ कॉन्सेप्ट्स ऐसे होते हैं आपके जो हम चित्रों के माध्यम से, मतलब ये सारे जो पॉइंट्स मैंने रखे, map, globe, chart, posters, cartoon, इनके माध्यम से हम नहीं पढ़ा सकते। तो वहाँ पे क्या करोगे, वहाँ पे आप फोटोग्राफ्स का यूज़ करोगे। कैसे, मान लीजिए आप किसी बच्चे को किसी चीज़ का अनुकरण करना सिखा रहे हो तो उसमें बेस्ट पॉइंट तो यही है कि आप उसको उसका खुद अनुकरण करने की विधियां बताओ, वो खुद करके देखे, उसको ऑब्जर्व करे, उसको डाटा कलेक्ट करे कि कब कब क्या चेंजेस आए। लेकिन इन केस कुछ पार्ट्स या कुछ पेड़ पौधों के बारे में आपको ऐसा पढ़ाना है जो बच्चों को समझाना ज़रूरी है, बुकिश लैंग्वेज के थ्रू नहीं समझ पा रहे, दिखा के आप समझाना चाहते हो, तो उसमें क्या होगा, आपके पोस्टर्स और ये सारी चीज़ यूज़ नहीं आएगी, उसमें आपकी फ़ोटोग्राफ यूज़ आएगी। अब आपकी फ़ोटोग्राफ्स उसके अंदर कैसे यूज़ आएगी, जैसे कि मान लीजिए कुछ जीवाणु होते हैं छोटे छोटे, जैसे वायरस होते हैं और बैक्टीरियाज होते हैं या अंकुरों होते हैं या वस्तुएं होती हैं, तो इन सब के लिए क्या करोगे आप, फ़ोटोग्राफ्स का यूज़ करोगे कि उसके लिए कोई चित्र या फ़ोटोग्राफ पहले पड़ी हो आपकी लैब्स में, या आपको खुद क्लिक करके आप बच्चों को दिखाओ। कोई ट्री मान लीजिए आप ट्री के बारे में बता रहे हो, जड़ के बारे में, या आपने कुछ दाने फूलों के रखे अंकुरण के लिए, तो उसके अंदर से जब अंकुरित चीज़ें बाहर निकल के आती है, वो पूंछ सी वाइट वाइट नोक, वो घास सी, तो आप उसकी फ़ोटोग्राफ क्लिक करके बता सकते हो। या पा ट्री के कुछ पार्ट्स के बारे में बता रहे हो, आप बच्चों को ट्री में खड़ा करके तो नहीं घुसा दोगे, देखो यहाँ पे ये है, इसकी टहनी आ जा रही है, उसकी टहनी वो है, वैसे तो नहीं पढ़ाओगे। तो आप वहाँ पर क्या करोगे, उसकी फ़ोटोग्राफ्स क्लिक करके पढ़ा सकते हो। तो इन सारी चीज़ों में क्या है, फ़ोटोग्राफ्स का यूज़ होता है। जब जहाँ पे मौखिक वर्णन की अपनी सीमाएं होती हैं। फोटोग्राफ विषय वस्तु को अधिक रूप से स्पष्ट करने के लिए उपयोग की जाती है तथा रोचक बनाने के लिए, ठीक है। उसके बाद फोटोग्राफ इन कमियों को पूरा करता है। विश्व की बहुत निर्जन स्थान जहाँ पर जाना पहुँचना कठिन होता है, जैसे कि नॉर्थ पोल्स होते हैं आपके, वर्ष बर्फ़ से ढके हुए स्थान होते हैं, जैसे अंटार्कटिका हो गया, ये सारी चीज़। अब ये सारी चीज़ों को क्या आप बच्चों को कैसे पढ़ाएंगे? वहाँ पे लेके तो नहीं जाएंगे ना, वहाँ पे तो जीवन भी नहीं है, वहाँ तो कोई रहता भी नहीं है, तो आप कैसे वहाँ पे विजिट भी नहीं करा सकते। तो उन सारी चीज़ों को आपने खुद भी अब तक देखा होगा, तो उनको सबको फोटोज़ में ही देखा होगा, ठीक है। तो इन सारी चीज़ों का क्या है, आप जो बच्चों की एजुकेशन दे सकते हो, जैसे माउंट एवरेस्ट, नॉर्थ पोल, ये सारी चीज़ों को आप बच्चों के फ़ोटोग्राफ्स के थ्रू पढ़ा सकते हो। इस प्रकार बहुत कम लोग ऐसे हैं जो भयानक जंगलों में, जैसे प्राकृतिक जहाँ पे जानवर होते हैं, वातावरण होता है, वहाँ पे भी आप बच्चों को नहीं ले जा सकते। जो घने जंगल होते हैं जहाँ पे आप वातावरण पढ़ाना चाहते हो, जंगली जानवरों के बारे में पढ़ाना चाहते हो, तो वहाँ पे भी आप क्या करते हो, फ़ोटोग्राफ्स का यूज़ करते हो। किसी देश की संस्कृति पढ़ाना चाहते हो, अब कि कथक कहाँ पे फेमस है यूपी में, तो आप उसकी फ़ोटोग्राफ शो कर सकते हो। अब कथक कली कहाँ फेमस है वो उसके लिए आप फ़ोटोग्राफ यूज़ कर सकते हो। कहाँ का रहने सहने का ढंग है, कौन सा फूड कहाँ पे फेमस है, ये सारी चीज़ों के लिए आप फ़ोटोग्राफ्स का यूज़ कर सकते हो, ठीक है। अच्छे फोटोग्राफर के गुण, इसमें ज़्यादा नहीं है, ये लास्ट है इसका। अच्छे फोटोग्राफर के गुण क्या हैं, मतलब आप अगर फ़ोटो क्लिक कर रहे हो तो आपको क्या क्या पॉइंट्स ध्यान में रखने चाहिए कि वो फ़ोटोग्राफ इतनी यूज़फुल हो कि जो भी आप पढ़ाना या समझाना चाह रहे हो उस पर्पस को क्या है फुलफिल करे। तो पहला है इसमें आकार, कि फ़ोटोग्राफ इतने बड़े आकार की तो होनी चाहिए कि सब बच्चे उसको इजीली देख सके और समझ सके। सेकंड है स्पष्टता, वही क्लैरिटी होनी चाहिए कि जो भी आप सिखा रहे हो, समझा रहे हो, वो अर्थहीन नहीं होनी चाहिए। जो भी आप अर्थ बताना चाह रहे हो उस पोस्टर के सॉरी उस फोटोग्राफ के माध्यम से बच्चे उसी अर्थ को ग्रहण करें। रंगीन होनी चाहिए, वास्तविक लगनी चाहिए, नकली नहीं लगनी चाहिए ठीक है पता नहीं कहाँ से उठा के लिया है। उद्देश्यपूर्ण होनी चाहिए, मतलब फ़ोटोग्राफ का उद्देश्य यही होना चाहिए कि जो भी आप बच्चों को पढ़ाना चाह रहे हो, कुछ सिखाना चाह रहे हो, बच्चे उसी को सीखें। ये नहीं कि आप दिखा तो कुछ रहे हो कि और बच्चे दूसरे क्या देख रहे हो, वो उसने रेड वाली ड्रेस पहनी है कितनी अच्छी लग रही है ना डांस करते हुए, वो इसने ये पहने, उसकी ज्वेलरी देखो कितनी अच्छी है। अरे बताया तो आपको ये जा रहा है कि कथकली या पोशाक यहाँ की ऐसी है, आप कलर देख रहे हो, आप डांस देख रहे हो, वो चीज़ नहीं होनी चाहिए।
उसके बाद आती है सार्थकता, मतलब मीनिंगफुल होनी चाहिए, फोटोग्राफ में सार्थकता होनी चाहिए, तभी विद्यार्थियों की वास्तविकता को भी भलीभांति समझ पाएंगे। अगर मीनिंगफुल फोटोग्राफ है तो बच्चे उसको समझ पाएंगे कि हमें क्यों पढ़ाई जा रही है, क्यों दिखाई जा रही है। उसके बाद आता है सुटेबल फॉर टीचिंग प्रोसेस, यानी कि शिक्षण प्रक्रियाओं के लिए उपयुक्त होनी चाहिए फोटोग्राफ, विषय सामग्री का विस्तार करने में यूजफुल होनी चाहिए फोटोग्राफ। और इसके लिए बाद अब आप फोटोग्राफ कैसे प्राप्त कर सकते हो, ये बात, फोटोग्राफ्स को जो आपका फोटोग्राफ का पॉइंट चल रहा है उसमें आप फोटोग्राफ्स के सोर्सेस क्या हैं, स्रोत क्या है, तो अध्यापक के द्वारा तैयार की जा सकती है, एक टीचर क्लिक कर सकती है, विद्यार्थियों के द्वारा की जा सकती है कि किसी बच्चे ने कुछ ऑब्जर्व किया नया तो उसने उसकी फ़ोटो क्लिक कर ली, मैम को कल जाके दिखाऊंगा, मैम फिर पूरी कक्षा में बताएंगी, ऐसे हो सकता है। बाजार से आप किसी रिलेट फ़ोटोग्राफ्स ले सकते हो, समाचार पत्रों में छपी होती है, न्यूज़पेपर्स में या फिर मैगजीन्स में, वहाँ से कट आउट कर सकते हो। दृश्य श्रव्य पुस्तकालयों से प्राप्त कर सकते हो, मतलब जहाँ पे आपकी ऑडियो विजुअल एड्स रखी जाती हैं, सारे के सारे डाटा कलेक्शन होता है, आप वहाँ से फोटोग्राफ ले सकते हो, ठीक है। ये थी आपकी छोटी सी क्लास इसकी। अब इसके साथ आपके विजुअल एड्स भी कंप्लीट हो गए हैं, ऑडियो कंप्लीट, विजुअल कंप्लीट, ठीक है। आपका जो लास्ट पॉइंट बच गया वो बच गया इसमें ऑडियो विजुअल एड, यानी कि जिसमें आपके टीवी आ गए, कंप्यूटर्स आ गए, वो सारी चीज़ें वो हम नेक्स्ट क्लास में कंप्लीट कर लेंगे। तो आपका इंस्ट्रक्शन मटेरियल के अंदर ऑडियो विजुअल एड्स भी कंप्लीट हो जाएगा। Then हम लेबोरेटरी लैब्स एक ही क्लास में कंप्लीट कर देंगे, वो ज़्यादा बड़ा भी नहीं है और दोनों चीज़ें क्या हैं, सिमिलर है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्लास का वेट करिए, नेक्स्ट क्लास के अंदर वो चीज़ डिस्कस करेंगे। आ, अभी के लिए thank you so much for watching this video. Channel को लाइक करिए, वीडियोस को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन भी प्रेस कर लीजिए फॉर your notification, और जितना ज़्यादा हो सके वीडियोस को शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ जिनको नीड है। और कंप्यूटर साइंस से रिलेटेड जिसको भी स्टडी मटेरियल चाहिए के वी एस के लिए, P G T computer science से रिलेटेड सब्जेक्ट के लिए, तो वो लोग डिस्क्रिप्शन में लिंक अवेलेबल है, वहाँ पे व्हाट्सअप नंबर भी है, आप वहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हैं। Thank you so much.